हेलो फ्रेंड, जो भी बाइक में पीछे की व्हील में Disc brake असेंबली होती है उसे कैसे रिपेयर किया जाता है, उसमें कौन से पार्ट्स ख़राब है कौन से सही, सभी पार्ट्स खोल के देखने वाले हैं, रिपेयर करने वाले हैं। तो फ्रेंड video को लास्ट तक ज़रूर देखना। शुरू करते हैं Bajaj Pulsar N S one sixty model से। यहाँ पर ये पूरी असेंबली को Disc brake कैलिपर कहते हैं। इसमें एक पिस्टन की Disc brake असेंबली दी गई है। यहाँ पर ये जो ब्रेक लाइनर है वो पूरी तरह घिस चुके हैं। ऐसी हालत में बाइक चलाते रहना आपके लिए जोखिम भरा है। ये जब चिपक जाता है तो एक्सीडेंट भी करवा सकता है। आप यहाँ पर ये डिस्क की सरफेस भी देख सकते हैं, अब घिसने लगी है। तो फ्रेंड अब हम इसकी व्हील एक्सल नट और जो ऑयल प्रेशर पाइप है वो दोनों निकाल के मैं आपको बाहर पूरी असेंबली निकाल के दिखाता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और उसे repairing कैसे करना है। फ्रेंड जो ये ऑयल प्रेशर पाइप है वो आप बाद में खोलेगा, क्योंकि मैंने आपको दिखाने के लिए ये पहले खोल दिया है। हमें इसका जो पिस्टन है वो बाहर निकालने के लिए इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देख सकते हो जो ये असेंबली है उसमें लाइनर की क्या हालत हुई है। जो लाइनर है उसका फ्रिक्शन मटेरियल कंप्लीट पूरी तरह घिसने के बाद भी जो डिश है वो घिस रही थी। तो फ्रेंड अब हम इसका जो ब्रेक लाइनर है वो बाहर निकाल देते हैं। इसके लिए जो ये पिन है वो खींच के बाहर निकाल देनी है और वो जो लोहे का रोड है उसको पुश करके बाहर की ओर निकाल के खींच लेना है, जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। तो ये लाइनर मैंने निकाल दिए है। फ्रेंड यहाँ पर जो ये एयर बिल्डिंग का स्क्रू था वो मेरे से टूट गया है। उसका क्या करना है वो अलग से video में बताऊंगा। फ़िलहाल यहाँ पे मैं नया डाल दूंगा, ठीक है। तो ये पिस्टन कैसे बाहर निकालते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। इसके लिए जो मैंने बोला था कि एक्सल को निकालते वक्त आप ऑयल प्रेशर पाइप को बाहर मत निकालिएगा। तो जो ऑयल प्रेशर पाइप थी वो मैंने लगा दी है। अब जो ये पिस्टन है उसको बाहर निकालने के लिए जो ब्रेक पेडल है वो दबाते जाना है, वो ये पिस्टन जो अपने आप बाहर निकल जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे जो पिस्टन है वो ऊपर की ओर आ रहा है। ब्रेक पेडल दबा के होल्ड करना है, फिर छोड़ देना है। ब्रेक पेडल दबा के होल्ड करना है, छोड़ देना है। ऐसा करके आप पिस्टन को आसानी से बाहर निकाल सकते हो। और नहीं निकलता तो फिर उसे आप प्लायर से भी निकाल सकते हो, लेकिन उसके जो सरफेस है उसको कुछ प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड यहाँ पे ये जो पिस्टन है उसकी सरफेस भी कंप्लीट है, पिस्टन भी कंप्लीट है, उसके अंदर के जो रबर है वो भी कंप्लीट है। उसको निकाल के मैंने अच्छे से पानी के प्रेशर से और एयर प्रेशर से साफ़ कर लिया है। आप देख सकते हो इसको कैसे फिटिंग करना है। तो उसके शेप के मुताबिक जो नीचे की रबर की रिंग है उसे उसके अंदर फिट कर लेना है। आप ऐसे फिट करोगे तो हो जाएगी।
और जो पतली रिंग है पिस्टन की ऑयल सील का काम करती है, उसे भी ऐसे ही फिट कर दीजिएगा। और पिस्टन को जब भी आप फिट करें तो उसके ऊपर ऑयल की परत चढ़ा दे और बाद में उसे ऐसे फिट कर दीजिएगा। अब फ्रेंड जो Disc brake pad आते हैं उसकी जो क्लिप है उसको कैसे फिटिंग करना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो नीचे की ओर ब्रेक पैड की क्लिप आती है वो सामने जो आती है वो जो ब्रेक पैड को सही पोजीशन में रखने का काम करती है, उसको ऐसे फिटिंग करके आप लगा सकते हो। इसको उसकी पोजीशन में फिटिंग कर लेना है। ये जो रबर की किट आती है वो भी पूरी मिल जाएगी, वो भी आप अच्छे से फिट कर सकते हो, बदल सकते हो। अब फ्रेंड इसके जो नए ब्रेक पैड लाइनर है वो कैसे फिटिंग करने हैं वो तो आप पुराने खोल के भी समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी यहाँ हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड इसको ऐसी पोजीशन में रख के इसके बीच जो पिन थी वो पिन लगा देनी है। पिन लगाने के बाद उसका जो लॉक आता है वो पिन लॉक कर देना है। ये असेंबली कंप्लीट फिट हो चुकी है। अब हम इसको व्हील में लगा देते हैं। जैसे हमने बाहर निकाली थी वैसे मैं बिना टाइम वेस्ट किए इसको फिट करके आपको आगे इसमें ब्रेक कैसे लानी है वो बताता हूँ। ठीक है फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ पर जो कैलिपर में एयर बिल्डिंग स्क्रू था वो मेरे से टूट गया था, उसको मैंने निकाल लिया है। अब मैं उसमें दूसरा वाला डाल दूंगा, लेकिन उसको कैसे निकाला जाए वो मैं आपको अलग से एक video में दिखाऊंगा। फ़िलहाल यहाँ पर ये जो Disc brake असेंबली है हम फिट करके उसमें ब्रेक कैसे लानी है वो देखते हैं। फ्रेंड इसमें जो पुराना वाला एयर बिल्डिंग स्क्रू टूट चुका था वो निकाल दिया है और दूसरे कैलिपर में से इसमें डाल दिया है। यहाँ पे ऑयल लेवल भी हमने कंप्लीट कर दिया है। अब फ्रेंड इसको ऑयल प्रेशर पाइप में ऑयल और कैलिपर में ऑयल लाने के लिए ब्रेक पेडल दबाना है। बाद में जो एयर ब्लीडिंग स्क्रू का छेद है उसे बंद कर देना है। ब्रेक पेडल रिलीज करना है, ऊपर की ओर आता है तभी वो एयर ब्लीडिंग स्क्रू का छेद है वो खोल लेना है। फिर से ब्रेक लगाना है, एयर ब्लीडिंग स्क्रू का छेद बंद कर देना है, ब्रेक पेडल रिलीज कर देना है, एयर स्क्रू का छेद खोल देना है। ऐसा बार बार करने से ऑयल प्रेशर पाइप में और कैलिपर में एयर निकल जाएगी, उसकी जगह पूरा ऑयल भर जाएगा। फिर हमें ब्रेक लानी है। ब्रेक लाने के लिए क्या करना है, यहाँ पर हमने एयर ब्लीडिंग स्क्रू फिट करके जो ब्रेक है वो दबानी है। एयर ब्लीडिंग स्क्रू खोलना है, खोलने के बाद वापस उसे फिट कर देना है। बाद में जो ब्रेक है वो रिलीज़ करके ऊपर की ओर पैडल लाना है। फिर से एयर ब्लीडिंग स्क्रू खोलना है, वापस उसे बंद करना है, ब्रेक पैडल ऊपर की ओर रिलीज़ करना है। यानी कि यहाँ पर एयर ब्लीडिंग स्क्रू खोलना है और बंद करना है, तब जब ब्रेक पैडल नीचे की ओर होता है तो फ्रेंड ब्रेक कंप्लीट हो जाएगी। तो फ्रेंड जो Disc Brake थी वो कंप्लीट हो चुकी है। हमें यहाँ पर जो ऑयल है उसका लेवल कंप्लीट कर लेना है। उसके बाद जो एयर ब्लीडिंग स्क्रू है और ऑयल प्रेशर पाइप का जो बोल्ट है वो कंप्लीट फिटिंग करके सही से उस पर जो रबर आता है एयर ब्लीडिंग के स्क्रू पर वो फिट कर लेना है। तो फ्रेंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you for watching.